नागपुर शहर के लिए एक बड़ी खबर है। कोविड वैक्सीन के दोनों डोज ना लेने वाले लोगों को प्रवेश देने वाले सभी स्थल जैसे मॉल, मंदिर आदि सील किए जाएंगे। शनिवार को मनपा आयुक्त के निर्देश पर मिशन कवच कुंडल टास्क फोर्स समिति की बैठक में यह बड़ा निर्णय लिया गया।
कोविड महामारी के तीसरी लहर की संभावना देखते हुए साथ ही नागरिकों की सुरक्षा के दृष्टिकोण से नागपुर मनपा ने टीकाकरण अभियान तेज किया है। ऐसे में वैक्सीन के लिए पात्र सभी ने वैक्सीन लेना जरूरी है। मनपा द्वारा आठ से चौदह अक्टूबर के बीच शहर में टीकाकरण के लिए मिशन कवच कुंडल विशेष अभियान शुरू किया गया है। इस संबंध में महाराष्ट्र राज्य अपर मुख्य सचिव डॉक्टर प्रदीप व्यास ने आदेश जारी किए हैं। राज्य में और नागपुर शहर में सोलह जनवरी से कोविड टीकाकरण की शुरुआत की गई। शुरुआत में फ्रंटलाइन वर्कर और पैंतीस से साठ वर्ष के लोगों को, बाद में अठारह वर्ष के सभी के लिए वैक्सीन शुरू की गई। शहर में एक सौ पचपन टीकाकरण केंद्र की व्यवस्था की गई है। इस विशेष मुहिम के लिए मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने मनपा के शिक्षा विभाग, महिला बाल विकास विभाग, राजस्व विभाग व अन्य संबंधित विभागों को निर्देश दिए हैं। बड़ी संख्या में लोगों से टीका लगवाने का आह्वान महापौर दयाशंकर तिवारी व आयुक्त राधाकृष्णन बी ने किया है।